दोस्तों आप भी भारत को विश्व की सबसे बहतरीन टीम मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा तो वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखीगा साथी साथ विराट कोली और चेतेशर पुजारा मैसे कौन बारत का बहतरीन टेस्ट प्लेयर हैं नीचे दियेगा कमेंट बॉक्स में अपनी रायस जरूर दे दोस्तो भारत की टीम साथ अफरिका दौरे के लिए पहले 17 दिसमर को मैच खिलने वाली थी लेकिन कोरोना के खतरनाक एमरिकॉन वेरियन के कारण ये सीरीज 10 दिन इस्तगित हो गई है और T20 सीरीज रद भी हो गई है दोस्तो हाल ही में BCCI के अध्यक्ष सौरफ गांगुली ने बारत के नियमित वंडे और T20 के कप्तान विराट कोली को हटाकर रोहिश शर्मा को बनाया है और उपकप्तान के रूप में केल राहूल को बनाया है टेस्ट में कप्तान विराट कोली ही रहेंगे लेकिन उपकप टीम में प्रियांक पांचाल शामिल हो गए हैं दोस्तों भारतिय टीम 12 दिसंबर से मुंबे में कॉरंटाइन के साथ साथ अब व्यास कर रही थी जिसके बाद उन्हें 16 दिसंबर को भारत के लिए रवाना होना है बारतिय टीम आज साउथ अफरिका दोरे के लिए रवाना करने लोकेश राहूल के साथ मयंक अगरवाल उतर सकते हैं लोकेश राहूल बारतिय टेस्टीम में साउथ अफरिका सीरीज के लिए उपकप्तान रहेंगे जिनकी टेस्टीम में बड़े लंबे अर्से के बाद एंट्री हो रही है इनका साथ मयंक अगरवाल देंगे जिनो जो कि इस टीम के कप्तान है विराट कोली अपने प्रदर्शन को बहतर करना चाहेंगे पांचवे नमबर पर बल्ले बाजी के लिए श्ट्रेस आयर उतर सकते हैं जिनोंने अपने डेब्यू मैच में शांदार शतक लगा कर अपनी टीम में एंट्री पक्की कर लिए है छटव खिलाडी टीम को बल्ले बाजी और गेंद बाजी दोनों तरफ से टीम को मदद दे सकते हैं नौवे नमबर पर तेज गेंद बाजी के लिए मौहमज सिराज को खिलाया जा रहा है उन्होंने पिछले मैच में शांदार पांच विकेट लेकर न्यूजरलैंड की टीम को कमर तोड़ी थी और जीत में एहम योगदान भी दिया था इसके बाद दसवे और ग्यारवे नंबर पर मोहमज शमी और जस्परीद बुबरा शामिल हैं ये दोनों खिलाडी भारतिया टीम की रीड़ की हड़ी हैं ये दोनों खिलाडी समय आने पर अपने कप्तान को विकेट लाकर देते हैं जिसके कारण टीम जीत के करीब भी पहुंच जाती है तो दोस्तों कैसी थी टैस सीरीज के लिए प्लेइंग 11 आप भी अपनी प्लेइंग 11 नीचे दिये के कमेंट बॉक्स में जरूर रिखें और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर साथ ही साथ आगे की ताज अपडेट जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा धन्यवाद